हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? लव फॉर Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं अपने adenium plant को रिपोर्ट करने जा रही हूँ और इसके साथ मैंने और भी बहुत सारे प्लांट्स खरीदे थे। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इसे कैसे रिपोर्ट करना है और कौन सी ऐसी पांच चीज़ें हैं जिसका हमें ध्यान रखना है रिपोर्टिंग करते समय, ताकि हमारे प्लांट्स कभी भी मरे ना और उसमें ढेर सारे फ्लावर आएँ। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने सॉइल ले ली है और सॉइल के बाद मैंने इसमें बहुत बारीक वाली बजरी मिला दी है। हमारे प्लांट की जो सॉइल होनी चाहिए वो वेल ड्रेन सॉइल होनी चाहिए। उसके बाद मैंने इसमें गोबर की खाद ले ली है और मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगी कि सबसे पहली गलती हम लोग क्या करते हैं कि कोई भी मिट्टी उठा के और अपने प्लांट को रिपोर्ट कर देते हैं। तो हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। हमें वेल ड्रेन सॉइल चाहिए ताकि हमारे प्लांट में पानी टिके नहीं, तुरंत ही बह के निकल जाए। तो मैंने पहले सॉइल ली है, फिर बजरी ली है, उसके बाद मैंने गोबर की खाद ले ली है और गोबर की खाद के बाद अब मैंने इसमें नीम की खली डाली है। नीम की खली भी डालना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे ले लिया है बोन मील और बोन मील मैंने यहाँ पे दो मुट्ठी लिया है और दो मुट्ठी ही मैंने नीम की खली भी ली है। उसके बाद आपको क्या करना है कि इसमें साफ फंगिसाइड ज़रूर लेना है, क्योंकि अडेनियम का जो प्लांट होता है ना उसमें फंगस बहुत ज़्यादा तेज़ी से लगता है और ख़ासकर उसकी रूट में। तो यहाँ पे मैंने साफ फंगिसाइड भी सॉइल में डाल दिया है। अब इसके बाद अब सभी सॉइल को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पहली बात हमें क्या ध्यान रखनी है, हमें अपनी सॉइल को वेल ड्रेन बनाना है ताकि गलती से अगर कभी हम ज़्यादा पानी दे दें तो वो बह जाए, हमारे सॉइल में रुके नहीं। तो जब हम सारे सॉइल को अच्छे से मिक्स कर देंगे उसके बाद हमें दूसरी किस चीज़ का ध्यान रखना है अब मैं आपको उसके बारे में बता देती हूँ। तो दूसरी बात सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है कि हमें पॉट का चुनाव कैसे करना है। जो हमारा अडेनियम का प्लांट होता है उसकी रूट्स बहुत गहरी नहीं जानी चाहिए, तो हमें उसे एक छोटा पॉट ही देना है। आप चाहें तो एक ओवल शेप में भी आते हैं जिनमें बहुत गहराई नहीं होती है, उसमें बहुत गहराई नहीं रहेगी ना तो रूट्स बहुत अंदर तक नहीं जाएंगी। हमें ऐसा पॉट लेना है जो हमारे रूट को बहुत गहराई में ना ले जाए, ऊपर ऊपर ही हमारा प्लांट भी रहे और थोड़ी बहुत गहराई में रहे ताकि हमारा जो रूट है प्लांट का वो भी अच्छे से ग्रो हो सके। तो पॉट का चुनाव बिल्कुल सही करना है, बहुत गहरा पॉट नहीं लेना है और जब हम अपने प्लांट को लगाएंगे तो उस प्लांट को बहुत गहराई में भी नहीं लगाना है। चलिए मैं आपको समझा देती हूँ। देखिए ये मेरा प्लांट है और इसको बहुत ही हल्के हाथ से आपको निकालना है क्योंकि रूट से ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी है हमें। इसकी ग्रोथ ऊपर बहुत अच्छी हो रही है और रूट्स भी देखिए इसकी काफ़ी तेज़ी से डेवलप हो रही हैं। जिस प्रकार से ये प्लांट है उस प्रकार से उसकी रूट्स काफ़ी अच्छी हैं। तो हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा जो ये देखिए इसमें प्लांट में आप नोटिस करिएगा, इसमें सॉइल बिल्कुल भी नहीं लगा रखी है इन्होंने, नर्सरी वालों ने इसको जो लकड़ी का बुरादा होता है ना उसी में ही लगा रखा है और इसकी ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी हो रही है। पर अब हम इसको सॉइल में लगाने जा रहे हैं तो किस चीज़ का ध्यान रखना है। अब हम जब अपने प्लांट को रिपोर्ट करेंगे तो सबसे पहले उसकी जो किनारे किनारे की सॉइल है या फिर ये जो इन्होंने लकड़ी का बुरादा लगा रखा है, इसको हमें हल्के हाथों से छुड़ा देना है। इसे छुड़ाने से क्या होगा कि फिर रूट हमारी जो सॉइल जो हम इसको देने वाले हैं उसमें आराम से फैल पाएगी और अपना डेवलपमेंट अच्छे से करेगी। अडेनियम समर का बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और इसके जो फ्लावर होते हैं ये बहुत ही खूबसूरत होते हैं। तो इसमें कुछ ही चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो ये बहुत तेज़ी से फ्लावरिंग करता है और गुच्छों गुच्छों में इसमें फूल आते हैं, अनकाउंटेबल फ्लावर्स इसमें आते हैं अगर आप इसकी अच्छे से केयर करेंगे। तो अब मैं आपको ये दिखा देती हूँ कि हमें इसे पॉट में लगाते समय किस चीज़ का ध्यान रखना है। तो जब हम इसे पॉट में लगाएंगे ना तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है कि सॉइल को एक लिमिट तक भर लेना है। उसके बाद हमें प्लांट को बहुत गहराई में नहीं लगाना है। अब आप देखिए मैंने लगभग आधे से ज़्यादा अपने गमले में सॉइल ले ली है और ऊपर ऊपर ही मैं इस प्लांट को लगाने वाली हूँ। क्या होता है ना, जब आप इसे बहुत ज़्यादा गहराई में लगा देंगे तो जो इसकी स्टेम है और जो इसकी रूट है वो ना हमेशा गीली गीली सी रहेगी और ज़्यादा देर तक गीला रहने से क्या हो सकता है, इसमें फंगस लग सकता है, इसकी रूट्स गल सकती हैं, सड़ जाएंगी अंदर अंदर और आपको पता भी नहीं चलेगा। फिर आप सोचेंगे कि हमने खाद दे दी, धूप दे दिया, सब कुछ दे दिया, हमारा प्लांट ग्रो क्यों नहीं कर रहा है। तो इसका ये रीज़न हो सकता है। इसीलिए जब भी आप पॉट का चुनाव करें तो पॉट को छोटा रखें और जब प्लांट को पॉट में लगा रहे हैं तो बहुत गहराई में मत लगाइए, ऐसे लगाइए ऊपर ऊपर ही कि हल्की फुल्की सी रूट्स इसकी दिखें। अभी आप लास्ट में देखिएगा जब मैं इसको वाटरिंग कर दूंगी तब आप देखिएगा तो आपको ज़्यादा अच्छे से इसका आइडिया समझ में आएगा। अब जो सॉइल है उसको हल्के हाथों से प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी नीचे स्पेस है वो सब फिल हो जाए और हमारा प्लांट अच्छे से रिपॉट हो सके। ऊपर की तरफ थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल के और उसके बाद जब उसको आप ठोकेंगे ना, बहुत हल्के हाथों से ठोकिएगा प्लांट की पॉट को, ताकि हमारी जो सॉइल है वो बैठ जाए नीचे तक और हमारे प्लांट में एयर पॉकेट सारे ख़त्म हो जाएं। हाँ, अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगी जो कि मेरी तीसरी टिप है, जिसकी भी गलती हम लोग कर देते हैं कभी-कभी, कि जब हम प्लांट को रिपोर्ट करते हैं उसके बाद तो हम उसको एक दिन तो छाँव में ही रखेंगे, उसके बाद दूसरे दिन से आप इसे फुल सनलाइट में रखेंगे, क्योंकि ये समर का प्लांट है और इसे धूप बहुत पसंद है, तो इसको आपको फुल सनलाइट में ही रखना है। सेम उसी मेथड से जैसे अभी मैंने पहले प्लांट को रिपोर्ट किया है, अब मैं अपने दूसरे adenium plant को भी रिपोर्ट कर ले रही हूँ। वही तरीका है, वही सॉइल है, सब कुछ उसी तरीके से है।
इसके बाद जब हम अपने प्लांट को रिपोर्ट कर देंगे तो मैंने आपको बताया है एक दिन आपको इसे छाँव में रखना है, दूसरे दिन से आप इसे फुल सनलाइट देंगे। जितनी भी देर की सनलाइट आप दे सकें इसे अपने घर में, कम से कम छः से सात घंटे की सनलाइट तो देनी ही देनी है, क्योंकि आप इसे अगर सनलाइट नहीं देंगे अच्छे से तो भी ये अपनी ग्रोथ को अच्छे से डेवलप नहीं कर पाएगा। लीव्स निकलेंगी, ग्रोथ होगी, पर फ्लावरिंग अच्छे से नहीं हो पाएगी। फिर आप सोचेंगे कि इसमें फ्लावर क्यों नहीं निकल रहे हैं। आप देख रहे हैं ना इस प्लांट की रूट कितनी तेज़ी से ग्रो कर चुकी हैं कि गमले के बाहर तक आ गई हैं। तो इसको निकालने में मुझे थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ा, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि इसकी रूट डिस्टर्ब हो, क्योंकि आप देख ही सकते हैं प्लांट अभी बहुत छोटा है और रूट अभी नई नई ही ग्रोथ हो रही है इसकी। तो इसीलिए अगर ग्रोथ स्टॉप हो गई ना तो फिर प्लांट्स को ग्रो करने में अच्छा खासा टाइम लग जाएगा और ये सीज़न मेरा प्लांट फिर फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा। उसके बाद जो चौथी टिप है वहाँ पे मैं वो बताने वाली हूँ कि हम प्लांट को लगा देते हैं लेकिन उसके बाद भूल जाते हैं उसकी केयर करना। तो इस प्लांट को जब हम लगा देंगे तो इसमें जो सबसे खतरनाक बीमारी आती है वो लगती है फंगस। क्यों? क्योंकि फंगस रूट को धीरे धीरे सड़ा देती है और प्लांट एकदम अपनी ग्रोथ ख़त्म कर देता है, सूखने लगता है और उसकी नीचे की जो रूट होती है वो सड़ना स्टार्ट कर देती हैं। तो अपने प्लांट को उससे बचाने के लिए हमें क्या करना है कि पंद्रह दिन में एक बार प्लांट में, जैसे अब प्लांट हमारा बहुत ज़्यादा छोटा है तो इसमें हम एक लीटर पानी तो नहीं दे सकते, तो लगभग आधा लीटर पानी लीजिए और उस आधे लीटर पानी में वन फोर्थ स्पून हम साफ फंगिसाइड मिक्स करेंगे और उस साफ फंगिसाइड मिक्स पानी को हम पंद्रह दिन में एक बार अपने adenium plant में ज़रूर देंगे। उसी से हमारे प्लांट की सॉइल में या रूट में कोई फंगस नहीं लगेगा। तो प्लांट रिपोर्ट कर दिया है, अब मैं उसको वाटरिंग करने जा रही हूँ। तो वाटरिंग करते समय मैं पानी में जो डाल रही हूँ ये एप्सम सॉल्ट है। तो ये मैंने क्यों डाला है, चलिए मैं इसको भी बता देती हूँ। तो जब भी हम प्लांट को रिपोर्ट करते हैं तो उसको रिपोर्ट का शौक लगता है और उस शौक से बचाने के लिए हम इसमें एप्सम सॉल्ट डाल रहे हैं। आप चाहें तो सॉइल में भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ सॉइल में नहीं डाला है तो इसलिए मैं वाटर में डिज़ोल्व करके डाल रही हूँ। यहाँ पे अब मैं आपको पांचवी चीज़ बता रही हूँ जो कि हम अक्सर गलती कर जाते हैं और adenium plant के मरने का ये बहुत बड़ा रीज़न होता है, वो होता है ओवर वाटरिंग। हम जब भी अपने प्लांट को पानी दें तो हम बहुत अच्छे से देख लें, चेक कर लें, सॉइल को थोड़ा सा निकाल के चेक करिए कि अगर अंदर तक सॉइल थोड़ी ड्राई हो गई है, अंदर से मतलब एक इंच तक, तो फिर आप उसको पानी दीजिए, क्योंकि अडेनियम के प्लांट को बहुत ज़्यादा वाटर नहीं पसंद होता है और उसके बाद जब आप ओवर वाटरिंग करते हैं तो वो नीचे से सड़ना स्टार्ट कर देता है। तो इसीलिए ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, पानी देने का बहुत विशेष ध्यान रखना है। चलिए अब मैं आपको अपडेट दिखा देती हूँ। ये मेरे प्लांट को रिपोर्ट किए हुए लगभग चार दिन हो गए हैं और ये चार दिन बाद का वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए मेरा प्लांट कितने अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो ऐसे ही आप भी लगाइएगा, आपका प्लांट भी अच्छे से ग्रोथ करेगा।
तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।